हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं बाजरे का चिल्ला। बेसन का चिल्ला तो सबने ही खाया होगा, लेकिन बाजरे का चिल्ला आज आपको शायद पहली बार ही मिले ये बनाने के लिए, जो बहुत अच्छा और टेस्टी बनता है। सारी वेजेस इसमें डलती हैं। तो चलिए हम करते हैं बाजरे के चिल्ले की शुरुआत। सबसे पहले हम थोड़ा बाजरे का आटा ले लेंगे, आप अपनी ज़रूरत के अनुसार ले सकते हैं। मैंने लगभग चार चम्मच जितना आटा लिया है, जो डोंगे का स्पून होता है उसका। अब इसमें मैं डालूंगी चुकंदर, शिमला मिर्च मैंने बारीक बारीक काटी हुई है, और मैंने थोड़े से कॉर्न और ये गाजर को कद्दूकस किया हुआ है। मैंने बारीक बारीक थोड़ा सा ही प्याज लिया है और हरी मिर्च है इसमें। अब सारी सब्जियां इसमें हम मिक्स कर देंगे अच्छे से इस आटे में। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च, काली मिर्च अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं आप, और नमक डालेंगे। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जिनको बाजरे की रोटी नहीं बनानी आती ना और दिल करता है बाजरे की रोटी खाएं, तो वो ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करें घर पे। ये बहुत इजी है और आप आराम से खा भी पाएंगे बना के। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और बैटर को तैयार कर लेंगे। आप बच्चों को भी ये आराम से बना के खिलाएंगे। ऐसे बच्चे बाजरे की रोटी नहीं खाते, लेकिन जब आप इस तरह से चीला बना के देंगे करारा करारा उनको, तो बच्चे बहुत शौक से खाएंगे और इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। अब इस बैटर को हम 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि इसमें अच्छे से सारे मसाले जो हैं वो मिक्स हो जाएं। कम से कम 10 मिनट के लिए रख देना इसको। 10 मिनट हो गए हैं, देखिए हमारा बैटर इस तरह से होगा। अब इसमें हम थोड़ा सा धनिया मिला लेते हैं। गैस ऑन करके हम तवा गरम कर लेंगे। तवा गरम हो गया है, इस पे हम थोड़ा सा तेल या घी जो भी आप इस्तेमाल करते हैं वो डाल लेंगे और इसको अच्छे से फैला देंगे पूरे तवे पे।
अब जो हमने ये बैटर घोला हुआ है, ये इस पे आराम से ऐसे फैलाते जाएँगे। छोटा बनाए, बड़ा बनाए, आप अपनी पसंद से बना सकते हैं। अब इसको कम सेक पे हम धीरे धीरे सिकने देंगे। ऊपर से आप ये देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा सा सूख गया है। एक से डेढ़ मिनट के बाद इसको हम आराम से पलट देंगे। अब दूसरी तरफ़ से भी ऐसे ही सेक लेंगे उसको और धीरे धीरे ऐसे इस तरह से हिलाते जाएँगे ताकि चारों तरफ़ इसका सेक जो है वो अच्छे से लगे। बाजरे का चिल्ला हमारा बन गया है, अब इसे हम सर्व करते हैं।